श्रोताओं नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम स्वास्थ्य चर्चा में। मैं हूँ Ashok pandey और आज इस कार्यक्रम में हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर बात करने वाले हैं, घुटना प्रत्यारोपण। ये क्या है, इसकी आवश्यकता कब पड़ती है और अगर किसी व्यक्ति को, किसी मरीज को इसकी आवश्यकता है तो वो कैसे इस प्रक्रिया के माध्यम से अपने शरीर को या अपने आप को एक नया जीवन दे सकता है। इस बारे में विस्तार से जानकारी देने के लिए और चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर Swaroop Patel हैं। आप ऑर्थोपेडिक सर्जन हैं। स्वरूप जी नमस्कार, स्वागत है हमारे स्टूडियो में और इस कार्यक्रम में।
नमस्कार पांडे जी।
डॉक्टर साहब, सबसे पहला सवाल, किसी भी व्यक्ति को घुटना प्रत्यारोपण की आवश्यकता क्यों पड़ती है?
क्यों पड़ती है? जब हमारे घुटनों के ऊपर एक चिकना सतह होता है, वो उम्र के साथ धीरे धीरे करके घिसने लगता है या खत्म होने लगता है, और कुदरती रूप से वो एक बार ही जब हम पैदा होते हैं तब भगवान हमें देता है। विथ धीरे धीरे बढ़ती उम्र के साथ, जैसे हर चीज हमारे चेहरों पे झुर्रियां आती हैं, आँखों में मोतियाबिंद होता है, उसी प्रकार से घुटनों के वो कार्टिलेज घिसने लगता है। हमें जरूरत कब पड़ती है? जब हमारी हड्डियाँ एक दूसरे से नीचे वाली हड्डी जांघ की हड्डी से टकराने लगती है, हमारे घुटनों में दर्द होने लगता है, हमारी चाल में बदलाव आता है जब हम बत्तख की चाल चलने लगते हैं, एक तरफ झूलने लगते हैं, और हमें अपनी दैनिक क्रिया करने में तकलीफ होने लगती है। ये कुछ पॉइंट्स बिंदु हैं जिन पे अगर हमारे साथ ऐसा हो रहा है तब हमें जोड़ प्रत्यारोपण की तरफ विचार करने की आवश्यकता।
क्या ऐसा कहा जा सकता है कि घुटना प्रत्यारोपण उम्र के साथ-साथ किसी व्यक्ति को होने वाली समस्या है?
डेफिनेटली कहा जा सकता है। ये उम्र के साथ होने वाली सबसे कॉमन समस्या है। महिलाओं में ये जल्दी शुरू होती है, जब मेनोपॉज हो जाता है उन्हें तकरीबन 55-60 के आसपास। किसी किसी बीमारियों में पहले भी हो सकती है, और महिलाओं में पुरुषों के मुकाबले बहुत ज्यादा होती, पुरुषों को भी है, लेकिन इसकी तादाद काफी कम है। उम्र जैसे जैसे बढ़ेगी हर एक व्यक्ति आर्थराइटिस, घुटनों के आर्थराइटिस की चपेट में आएगा। उनमें से बहुत सारे लोगों के घुटने बहुत बुरी तरह से डैमेज होते हैं जिनको सर्जरी तक की आवश्यकता पड़ती है, और कुछ लोगों में कम होते हैं जैसे पुरुषों में, उन्हें शायद अपने दैनिक दिनचर्या, अपने ब्रेस, दवाइयों से कुछ वो बचाकर इसे रख सकते हैं।
क्या उम्र के असर की वजह से, जैसे हमने चर्चा अभी की कि उम्र एक कॉमन कॉज है, इसका एक फैक्टर है, उसके अलावा किसी तरह की चोट, एक अगर हम कहें तो स्पोर्ट्स इंजरी, ये ऐसी चीजें हैं क्या, इनके इनकी भी एक वजह हो सकती है घुटना प्रत्यारोपण में?
उम्र के बाद जो दूसरा सबसे कॉमन कारण है जिससे हमारे घुटनों को जरूरत पड़ती है जॉइंट रिप्लेसमेंट जैसी सर्जरी की, वह है चोट लगना, और उसके बाद आती है आर्थराइटिस अन्य प्रकारों की। हालाँकि जो घुटनों में पड़ती है वो एज रिलेटेड ऑस्टियोआर्थराइटिस कहते हैं उसको। अन्य आर्थराइटिस जैसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो गई, जोड़ों जोड़ों में दर्द होना, गाउट हो गया, तो चोट एक दूसरी समस्या है।
समानता होता क्या है कि हम अपने जवानी के दिनों में जब चोट खाते हैं तो हमें लगता है सूजन आई है, कुछ हम दवाई खा के, कुछ अपने घरेलू नुस्खे करके उससे पार पा लेते हैं। तो तकलीफ़ हमारी उस वक्त के लिए तो खत्म हो जाती है, पर जो चोट कार्टिलेज को लग गई, वो धीरे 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 बढ़ती जाती। तो जैसे हम बात कर रहे थे कि समानता पचपन, साठ, पैंसठ पे हमें घुटना प्रत्यारोपण की ज़रूरत लगती है तो जिनमें चोटिल घुटनों में वो और जल्दी हो सकता है, वो पैंतालीस और पचास तक पे भी आ सकता
घुटना प्रत्यारोपण की जब हम चर्चा करते हैं तो आमतौर पर हम देखते हैं कि छोटे शहरों में इसकी प्रत्यारोपण की विधि या इसके लिए जो चिकित्सकीय उपकरण, जिस तरह की चिकित्सकीय सहायता की आवश्यकता होती है, कई बार वो छोटे शहरों में मुश्किल होता है। तो बनारस में इस तरह की समस्या की क्या स्थिति है, किस तरह के पेशेंट हैं, और अगर किसी व्यक्ति को ऐसी आवश्यकता है तो वो घुटना प्रत्यारोपण कहाँ कहाँ उपलब्ध है, कैसे कैसे वो करा सकता है?
है। घुटना प्रत्यारोपण एक बहुत ही सरल ऑपरेशन है। वो छोटे से छोटे गाँव में और बड़े से बड़े अस्पताल तक में उपलब्ध है। उसको करने के एक एक्सपीरियंस लेवल है जो छोटे शहरों में थोड़ा हो सकता है लिमिटेड हो, पर बनारस जैसे शहर में इसकी कोई अनुभव की कोई कमी नहीं है। अनेकों अस्पताल हैं जहाँ पे घुटना प्रत्यारोपण हो रहा है। रही बात टेक्नोलॉजी की, तो आपको जान के पांडे जी खुशी होगी और श्रोताओं को भी कि उत्तर प्रदेश में इसको करने के लिए सबसे जो सबसे एडवांस तरीका है वो रोबोटिक ज्वाइंट रिप्लेसमेंट है। तो रोबोट के मदद से हम लोग इस जोड़ प्रत्यारोपण को पूरा करते हैं और ये उत्तर प्रदेश में पहला रोबोट वाराणसी में ही लगा हमारे संस्थान में। तो टेक्नोलॉजी के मामले में, अनुभव के मामले में और मरीज की संख्या के मामले में तो वाराणसी और इनफैक्ट पूरा पूर्वी उत्तर प्रदेश में इसकी कोई कमी नहीं है। सबके पास अनुभव है, सभी डॉक्टर अच्छे हैं और मरीजों की इसकी ज़रूरत भी है। हालाँकि मरीज इस बात को अभी पूरी तरह से समझने को तैयार नहीं होते हैं, उनके मन में भिन्न भिन्न प्रकार के डर बैठे होते हैं, लेकिन बहुत लोग अब आगे आ रहे हैं। उनके पास आयुष्मान कार्ड हो जाने से, सरकारों की पहल से और जागरूकता से, जैसे हमारे मोबाइल आ गए और यंग जनरेशन की सूझबूझ से, तो जो हमारे बुजुर्ग श्रोता हैं, जो पेशेंट्स हैं, उनको ये लाभ बहुत आसानी से अब मिल पा रहा है। तो अब ये बात बहुत दूर हो गई कि हमें इस समस्या के लिए दिल्ली, बम्बई या कलकत्ता जैसे बड़े शहर जाने की आवश्यकता हो।
अच्छा, शुरुआत में जब हमने चर्चा की शुरुआत की तो आपने एक शब्द का जिक्र किया, आर्थराइटिस। आर्थराइटिस क्या है, थोड़ा सा हम इस पर भी चर्चा करना चाहेंगे और सिर्फ आर्थराइटिस की चर्चा नहीं करेंगे। इसमें श्रोताओं में कई बार एक कंफ्यूजन होता है कि आर्थराइटिस, गठिया और ये जो घुटने की समस्या है, इनमें समानताएं किस तरह की हैं और भिन्नताएं, कोई व्यक्ति कैसे ये फर्क करे कि उसे गठिया की प्रॉब्लम है या उसे घुटने की कोई और समस्या है, जोड़ों का दर्द है, ये समझना बड़ा मुश्किल है।
ठीक है, तो आर्थराइटिस एक बहुत ही आसान सा शब्द है। इस आसान से शब्द के अंदर सौ प्रकार से ऊपर के आर्थराइटिस छुपे हुए हैं। तो जो हम घुटनों की बात कर रहे थे, जो उम्र के साथ होती है, उसे ऑस्टियोआर्थराइटिस एज रिलेटेड उम्र के साथ होने वाली घुटनों की समस्या या गठिया। दूसरी सबसे कॉमन है रूमेटॉइड आर्थराइटिस। इनमें हमारे जोड़ जोड़ में दर्द होने लगता है, ये मौसम के साथ बदलता है। कभी हम बिल्कुल ठीक रहेंगे, फिर जब मौसम में परिवर्तन आने लगेगा तो हमारे अनेकों जोड़ों में दर्द होने लगेगा। हाथ की छोटी उंगलियाँ, पैर की छोटी उंगलियों में सूजन आने लगती है, सुबह सुबह ये दर्द सबसे ज़्यादा होता है। तो ये रूमेटॉइड आर्थराइटिस की तरह इशारा करता है। दूसरा होता है गाउटी आर्थराइटिस, जिसमें गाउट हो जाती है। तो गाउट में यूरिक एसिड लेवल बढ़ने लगता है। तो अनेक खान पान के पदार्थों के वजह से भी किसी किसी में यूरिक एसिड की लेवल बढ़ती है और उसके वजह से कुछ जोड़ हो सकता है प्रभावित हो। उसमें सबसे सामान्य है पैर का अंगूठा, जिसमें सूजन और दर्द होता है। एक जवान लोगों में होने वाली आर्थराइटिस है एंक्लोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस। ये प्राथमिक रूप से रीढ़ की हड्डी और दोनों कुल्हों को बहुत ज़्यादा क्षतिग्रस्त करती है। जवान लोगों का कहने का तात्पर्य छोटे बच्चों से भी हो सकती है, पाँच साल के, तीन साल के बच्चों से ये शुरू हो सकती है और ये तकरीबन तकरीबन पैंतीस चालीस साल के लोगों तक होती है। सामान्यतः इसमें पुरुष लोगों को ज़्यादा क्षति होती है और इसमें रीढ़ की हड्डी में जकड़न, दर्द, सुबह सुबह उठने पर तकलीफ, इस प्रकार की समस्याएँ अगर होती हैं तो उन्हें तुरंत विशेषज्ञ से मिलना चाहिए और विशेषज्ञ बड़ी आसानी से इस बात को अलग अलग कर लेते हैं कि किस प्रकार का आर्थराइटिस और उसके लिए क्या दवाई, एक्सरसाइज या सुझाव जिस प्रकार की समस्या उस पर देते हैं।
अच्छा, इतनी सारी समस्याएँ आपने बताई, इसका जाँच का कोई तरीका है? जैसे विशेषज्ञ के पास जाने पर आमतौर पर किस तरह की जांचें इसमें कराई जाती हैं?
ठीक है, अगर हम आर्थराइटिस की बात करें तो आर्थराइटिस में आपके जोड़ों के एक्सरे, ब्लड की कुछ जांचें कराई जाती हैं और उस क्लिनिशियन या उस डॉक्टर के अनुभव पे भी बहुत कुछ निर्भर करता है, क्योंकि बहुत बार जो हम खून की जांचें कराते हैं तो 10 से 15 परसेंट पेशेंट्स में बीमारी होने के बावजूद भी वो निगेटिव आ सकती हैं। तो इन तीनों का मिश्रण ही वहाँ तक हमें नतीजे तक पहुंचाता है। एक डॉक्टर का अनुभव, आपकी रिपोर्ट्स, आपके एक्सरेज ये बताते हैं। और जब हम अगर बात करें रीढ़ की हड्डी की समस्याओं के लिए तो उसमें एक्सरे और एमआरआई का बहुत रोल है। अगर हम बात करें यंग में चोट लग जाने पे घुटनों में या कुल्हों में किसी भी जोड़ में, तो एमआरआई का बहुत अहम रोल है। और एमआरआई अब सब जगह उपलब्ध हो चुकी है, छोटे-छोटे शहरों में भी एमआरआई उपलब्ध है। तो जब भी एमआरआई करा सकते हैं तो उसे कराना चाहिए। उससे जिस कार्टिलेज की हम बात कर रहे थे, जो एक बार ऊपर ही भगवान हमें देता है, तो उसको कितना क्षति हुआ है उसको जानकर डॉक्टर उस वक्त बचाव के रास्ते सुझा सकता है या उसको रिपेयर के रास्ते सुझा सकता है। तो कार्टिलेज का बचाना ही सबसे पहला हमारा लक्ष्य होना चाहिए, क्योंकि अगर हम उसे बचा लेंगे तो हम आगे आने वाली गठिया को मात दे सकते हैं, और अगर हम उसमें चूक जाते हैं तो फिर गठिया पूरी तरह से हमारे ऊपर हावी होती है और हमें मेजर सर्जरी और इस प्रकार की चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है।
अच्छा कार्टिलेज का बचाव आपने बताया कि उस पर ध्यान देने की बहुत आवश्यकता है। तो ये चूँकि सबसे प्रमुख बचाव है और मेडिकल साइंस में कहा जाता है कि बचाव इलाज से बेहतर है। तो जब हम बचाव की बात करते हैं तो किन किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए? क्योंकि आपने बताया कि 50-55 वर्ष की आयु में अमूमन ऐसी स्थिति होती है कि व्यक्ति घुटनों की समस्या से पीड़ित होता है। अगर वो उम्र के साथ होने वाली एक आर्थराइटिस है या गठिया है तो 50 की उम्र तक आते आते व्यक्ति को ऐसी कौन सी बातें हैं जिनका ख्याल रखने की ज़रूरत है ताकि उसको घुटने में किसी तरह का दर्द या जोड़ों का दर्द ना हो और उसको इस तरह के प्रत्यारोपण की आवश्यकता ना पड़े?
तो सबसे प्रमुख है कि हमारा वज़न कम होना चाहिए। तो वैज्ञानिक तौर तरीकों पे हर एक हाइट पे एक कितने आदमी की लंबाई है उसके अनुसार एक वज़न साइंटिफिक रूप से निकाला गया है कि उसके लिए बेहतर है। तो हमें बहुत मोटा नहीं होना है या हमें बहुत पतला नहीं होना है और हमें अपने शरीर को एक्सरसाइज करके रखना है। अगर एक्सरसाइज से मांसपेशियाँ चुस्त और दुरुस्त रहती हैं, हमने बहुत सभी ने ऑब्जर्व किया होगा कि गाँव के बहुत सारे लोग हैं जो बूढ़े बाबा हो गए या माता जी हो गए, उनके वज़न बहुत ज़्यादा नहीं है और वो अभी भी नियमित रूप से एक्सरसाइज करते हैं और काफ़ी स्वस्थ हैं शहर के लोगों के मुकाबले या इस नए जनरेशन के लोगों के मुकाबले। तो पुरानी बातों से भी हमें सीख मिलती है और इसी सीख को साइंटिफिक वैज्ञानिक तौर तरीकों से भी पुष्टि करी गई है कि वज़न कम रखना, एक्सरसाइज करना, खान पान में ध्यान रखना, ये सारी चीज़ें हमारे एक शरीर को नहीं मतलब आर्थराइटिस से ही नहीं, बाकी बहुत सारी रोगों से भी बचाती। और अगर हमें जोड़ों में चोट लगती है या हमारे जोड़ों में दर्द होता है तो हमें एक एक्सपर्ट से मिलकर उचित इलाज कराना चाहिए। और अगर किसी चोट के कारण है या सूजन बराबर बनी हुई है या बार बार आ रही है तो एमआरआई एक बेहतर चुनाव होता है, जिससे कि हम कार्टिलेज की क्षति को पहले पकड़ लेते हैं।
भोजन में आमतौर पर किन बातों का ख्याल रखने की ज़रूरत है, क्या भोजन में शामिल करना चाहिए ताकि जो हड्डियों की मजबूती है, क्योंकि हमारा शरीर पूरी तरह से एक हड्डियों के ढांचे पर, स्केलेटन पर बेस्ड होता है, तो उसकी मजबूती बहुत आवश्यक है। किन बातों का ध्यान रखने की आवश्यकता है खान पान में?
खान पान में हमें नियमित रूप से दूध एक गिलास डेली लेना चाहिए, चाहे किसी भी उम्र का हो। और महिलाएँ खासकर जब मीनोपॉज या पचपन या साठ के आसपास आ जाती हैं तब उन्हें विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि इस वक्त उनकी हड्डियाँ बहुत तेज़ी से कमज़ोर होती तो ऐसे में जो जागरूक महिलाएँ हैं या हम सबको जागरूक होना ही चाहिए, तो जो जागरूक लोग हैं वो अपना डेक्सा स्कैन जैसी जांचें करा के कि कितना कमी आई है, उसके लिए भरपूर, उसको पूरी भरपाई करने के लिए क्या कर सकते हैं उसके ऊपर बात करते हैं। तो खान पीन में milk, iron rich protein food जैसे हरी साग सब्ज़ियाँ और दूध, अगर कोई किसी को, बहुत सारे लोगों को होता है कि दूध नहीं पचता है तो पनीर खा सकते हैं या दूध से बनी चीज़ें ले सकते हैं। तो दूध, एक्सरसाइज और हरी साग सब्ज़ियाँ ही हमारा सबसे अच्छा सात्विक भोजन है।
और उसका सेवन हमें गठिया, हमारे शरीर को स्वस्थ रखने और बहुत सारे रोगों से बचाता है।
अच्छा डॉक्टर साहब, एक बात और महत्वपूर्ण है, कई बार कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो जेनेटिक होती हैं, हमारी जिन्हें हम वंशानुगत कहते हैं कि मैटरनल साइड में या पैटर्नल साइड में वो बीमारी पहले से एग्जिस्ट करती है और समय के साथ साथ आगे आने वाली जनरेशन्स में भी वो बीमारी आगे कंटिन्यू हो जाती है। तो इसके साथ भी क्या ऐसी स्थिति है?
हाँ, इसके कुछ आर्थराइटिस के साथ ऐसी स्थिति है, जैसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस मैंने बताया कि जोड़ जोड़ में अगर दर्द हो रहा है तो समानता देखा गया है कि परिवार में माता या पिता की तरफ किसी न किसी को या दादा दादी की तरफ किसी न किसी को उस आर्थराइटिस के लक्षण रहे थे। ऐसी एंक्लोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के बारे में हमने बताया, जो यंग लोगों में गठिया होती है, जिनके रीढ़ की हड्डी में समस्या होने लगती है, वो भी एज मतलब जेनेटिक रिलेटेड है। और अन्य स्रोतों से भी ये पता चला है कि जो हमें उम्र के साथ वाली भी गठिया है, कुछ लोगों को या कुछ रेस को ये ज़्यादा प्रभावित करती है अन्य के मुकाबले। तो हम एशियन हिंदुस्तानी लोग जो ज़मीन पे ज़्यादा बैठते हैं या जो हम लोग एशिया में रहने वाले हैं, उनमें थोड़ी सी इसके अनुपात वेस्टर्न के मुकाबले ज़्यादा है। वेस्टर्न में कुल्हों की गठिया ज़्यादा देखी जाती है। ये एक जियोग्राफिकल भौगोलिक बदलाव है, पर इसका बहुत ज़्यादा कोई ऐसा डिपेंडेंट नहीं है, पर हमें अपने बचाव रखना चाहिए और हमें उसी पे ध्यान केंद्रित करना चाहिए।
अच्छा, कूल्हों की गठिया का आपने जिक्र किया, कूल्हा प्रत्यारोपण भी कई बार चर्चा में रहता है, तो उसकी क्या प्रक्रिया है और कूल्हा प्रत्यारोपण की आवश्यकता कब पड़ती है?
कुल्हा प्रत्यारोपण, जैसे मैंने आपको बताया, जो कार्टिलेज होती है हर जोड़ के ऊपर ये कार्टिलेज की सतह रखती है। ये एकदम चिकनी सतह है, जैसे हम अपने मेज के ऊपर माइका लगाते हैं या कांच रखते हैं, वैसे ही हड्डियों के ऊपर एक चिकनी सतह होती है। तो किसी भी कारणों से, चोट के कारण से या उसमें गोला सूखने का एक समस्या आती है, जिम जाने वाले लोग जो प्रोटीन और इस तरीके का यूज करते हैं उसमें स्टेरॉइड बहुत बार मिलता है, या बिना जाने अनजाने में लोग स्टेरॉइड का सेवन बहुत कर रहे हैं। और ऐसा हम लोगों ने कोविड के दौरान भी देखा कि बहुत सारे स्टेरॉइड का अनजुडिशियस यूज हुआ जो बहुत उचित नहीं था या बहुत लंबे समय तक चला, उनमें इस तरीके की समस्या आने लगती है कि गोला सूखने लगता है। तो जब गोले का आकार खराब होता है, कुल्ले में दर्द होता है, उठने बैठने में तकलीफ होने लगती है, तब हिप रिप्लेसमेंट की जरूरत पड़ती है। किसी भी रिप्लेसमेंट को हम तभी करते हैं जब वो जोड़ अपनी धुरी पे सही नहीं घूम रहा है, उसमें दर्द उत्पन्न होने लगता है, तो उसका रिप्लेसमेंट ही एक ऑप्शन है।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये प्रत्यारोपण की जब हम बात करते हैं तो आमतौर पर लोग चिकित्सकों के पास इसलिए नहीं जाना चाहते हैं कि ये एक लंबा ऑपरेशन है और काफ़ी दिनों तक हमें हॉस्पिटलाइज रहने की आवश्यकता पड़ेगी, एक बहुत भारी भरकम खर्च आएगा। पर जिस तरह से आपने बताया कि रोबोटिक सर्जरी आजकल के समय में हम अपना रहे हैं, तो क्या उससे समय, धन, इस तरह से किसी चीज़ की बचत की संभावना है? और समय और धन लगभग अमूमन कितना खर्च होता है इसमें?
मैं श्रोताओं को बताना चाहता हूँ, कि धन का यहाँ पे कोई रोल ही नहीं है। अगर आप समस्या से जूझ रहे हैं तो विभिन्न प्रकार की सरकारी मदद उपलब्ध है, गैर सरकारी मदद उपलब्ध है, अस्पताल डॉक्टर की तरफ़ से उनका पर्सनल जो वो खुद अपनी तरफ़ से अपने मरीजों को कर सकते हैं, सभी लोग इस समस्या को दूर करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। तो आपके लिए खर्च कहीं से मैटर नहीं करता, आप इस बारे में अपने आप को इसलिए ना रोके कि खर्च उसके लिए होगा। आप डॉक्टर से मिलें और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने जो घुटने पहले बहुत महँगे आते थे, उनको लाखों में आते थे, उनको हज़ारों में ले आके रख दिया। इस बात से क्योंकि वो भी जानते हैं और हम सब वैज्ञानिक लोग जानते हैं, हम सब डॉक्टर जानते हैं कि हमारी देश में बूढ़े होने की आबादी अब धीरे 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 करके बढ़ेगी। तो अगर हम स्वस्थ नहीं रहेंगे तो जितने का ऑपरेशन नहीं होता उससे ज़्यादा की तो हम दवाई खा जाते हैं, उससे ज़्यादा हम छुट्टी ले लेते हैं, उससे ज़्यादा हम घर परिवार को परेशान कर देते हैं और निकलता नतीजा कुछ नहीं है। तो इस सब लोगों ने सोच के दुनिया भर में इस चीज़ को बहुत ही प्राइस में कम कर दिया है और पैसे की वजह से आपको किसी भी प्रकार से रुकने की आवश्यकता
रही बात समय की, तो इस पूरी प्रक्रिया में अमूमन कितना समय लगता है?
नहीं। नॉर्मली डॉक्टर्स इस सर्जरी को करने के लिए 45 मिनट से एक घंटे में एक तरफ़ का जोड़ कर लेते हैं। जो एक्सपीरियंस लोग हैं वो इस समय को और घटा सकते हैं, वो आधे घंटे में भी कर सकते हैं। ये कोई मेजर सर्जरी नहीं है। आज आपका जैसे मान लें अगर ऑपरेशन होता है तो शाम को आप खड़े हो सकते हैं, अगले दिन आप खुद से बाथरूम तक जा सकते हैं और दो दिनों के भीतर आप अपने घर जा सकते हैं सीढ़ियाँ चढ़ के। अगर सरल देसी भाषा में बात करें श्रोताओं, तो जैसे हम लोगों ने देखा है कि घोड़े की नाल बदली जाती है, तो ये प्रक्रिया बिल्कुल वैसी है, बिल्कुल ही वैसी है। वो जानवर है, उसका हम लोग खेत में करते हैं और हम और आप इंसान हैं, इसलिए हमारे लिए ऑपरेशन थिएटर है। पर प्रक्रिया बिल्कुल है कि जैसे उसकी नाल घिस जाती है हम दूसरी नाल लगाते हैं, वैसे जैसे हमारी कार्टिलेज सतह घिस जाती है हम एक आर्टिफिशियल कार्टिलेज की सतह लगाते हैं।
किसी भी ऑपरेशन के बाद जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु होता है वो है कि सफलता की दर क्या है। तो घुटना प्रत्यारोपण हो या कूल्हा प्रत्यारोपण हो, इनमें आमतौर पर जो सफलता की दर है वो क्या है और व्यक्ति या जो मरीज इस समस्या से जूझ रहा था उसकी जीवन शैली इस प्रत्यारोपण के बाद किस स्थिति में होती है?
ठीक है। जोड़ प्रत्यारोपण सिर्फ घुटने की खराब हुई सतह को बदलता है। तो हम फिर से दोबारा घोड़े की नाल वाला ही आपको एग्जाम्पल देना चाहेंगे। नाल बदलने से कोई बूढ़ा घोड़ा, कोई रोगी घोड़ा दौड़ने नहीं लगेगा, पर नाल बदलने से उसका दर्द कम हो जाएगा, उसके जो पैर टेढ़े हो रखे हों सीधे हो जाएँगे। उसी प्रकार से जोड़ प्रत्यारोपण करने से कोई व्यक्ति दौड़ने नहीं लगता। अगर वो पहले से दौड़ता है तो वो दौड़ेगा, पहले से वो स्वस्थ है, इच्छुक है तो सब कुछ करेगा। पर अगर वो रोगी है, उसको घुटने की भी समस्या, उसकी रीढ़ की हड्डी में भी समस्या, उसको शरीर में अन्य समस्याएँ हैं, मानसिक रूप से बहुत ही सुस्त है, नहीं चलना फिरना चाहता, आराम तलब है तो उसका दर्द तो खत्म होगा, उसका पैरों में जो टेढ़ापन है वो खत्म होगा। लेकिन अगर हम ये सोचें कि जो पहले से सुस्त था, जो रोगी था, उस घुटने बदलने से उसके अन्य रोग खत्म हो जाएँगे तो ऐसा नहीं होता। परंतु इसे ऐसे ना देखें कि हमारे सभी बीमारियों का एक ही समाधान है घुटना प्रत्यारोपण। उन सब बीमारियों में घुटना प्रत्यारोपण कराने से अन्य बीमारियों में भी फ़ायदा देखा गया है। अगर आपको शुगर है, बीपी है और आप चलते नहीं है तो आप लाजमी है कि आपकी शुगर भागेगी, बढ़ेगी, बीपी की समस्या आएगी, हार्ट के ऊपर लोड होएगा और चलता फिरता मनुष्य का शरीर, जैसे हमारी संरचना हुई है, उस संरचना में मानव शरीर सीधा खड़ा होकर चलने के लिए बना है। अगर वो बैठ जाए तो वो शरीर धीरे धीरे करके खराब होने लगे। तो इसलिए हर संभव कोशिश करनी है कि हम दर्द मुक्त होके ज़्यादा से ज़्यादा चलें, अपने जीवन शैली को चलता फिरता बनाएँ। जितना भी हमारे पास समय है, हम वो चलते फिरते बिताएँ।
डॉक्टर साहब, किसी भी बीमारी में समय बहुत महत्वपूर्ण होता है तो इस बीमारी की जब हम चर्चा करते हैं, वो आर्थराइटिस हो, वो अन्य अस्थियों से जुड़ी कोई समस्या हो, उसमें समय का क्या इंपॉर्टेंस है, कब हमें सचेत होने की आवश्यकता है और आमतौर पर जैसे हम रेगुलर रूटीन चेकअप के लिए डॉक्टर्स को विजिट करते हैं तो हड्डियों से जुड़ी हुई समस्याओं से बचाव हो सके, इसके लिए कितने अंतराल पर डॉक्टर्स के पास विजिट करने की आवश्यकता है?
तो हमें लगता है अगर हम घुटनों के बारे में बात करें तो घुटनों में जब दर्द आपको शुरू हो जाए, आपकी दैनिक दिनचर्या में दिक्कत आने लगे, छह महीने आपने दवाई एक्सरसाइज के बावजूद भी आपको मनचाहा आराम नहीं पड़ रहा है तो यही आशा करते हैं हम डॉक्टर्स, वैज्ञानिक तौर तरीकों से भी ये पाया गया है, फिर हम दवाइयों के चक्करों में ना पड़े, क्योंकि जो हम दवा खाते हैं उससे गठिया खत्म नहीं होती, क्योंकि कोई दवाई ऐसी धरती पर नहीं है जो बुढ़ापा खत्म कर दे, और ये बुढ़ापे के होने वाली समस्या है। तो वो बुढ़ापा नहीं खत्म करेगी, वो दवाइयाँ आपके दर्द को खत्म करती हैं, पर उसके कारण को नहीं। तो आप दवाइयाँ खाते रहते हैं, पीछे कारण बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। पहले एक घुटना होता है, फिर दोनों होते हैं, फिर रीढ़ की हड्डी पकड़ लेती है, फिर आप बैठक हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति ना आने दें। सही समय पे जब घुटनों में दर्द शुरू हो तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। उस समस्या का कितना विकराल रूप है वो डॉक्टर हर मरीज को अलग अलग होगा, वो देख के उनको किसी को दो महीने, छह महीने इस तरीके का समय देते हैं, एक्सरसाइज बताते हैं, अन्य तरीके बताते हैं। और जब ज़रूरत आ जाए, जब आपके डॉक्टर को लगे और आपको लगे कि हाँ अब समय आ गया है, मेरी चाल में बदलाव आ रहा है, मेरे घुटने सामान से ज़्यादा दर्द दे रहे हैं, मैं हफ़्ते में तीन से ज़्यादा बार दर्द की दवाइयाँ खा रहा हूँ तो एक ये उचित समय होने लगता है कि आपको इस ऑपरेशन के बारे में सोचना चाहिए। इसके अनेक फ़ायदे भी हैं, क्योंकि एक में है अगर आप कर लेते तो आप दूसरा बचा सकते हैं, दोनों में है तो आप रीढ़ की हड्डी बचा सकते हैं। तो अगर हम ऐसा नहीं करते तो ये तीनों प्रमुख तौर से देखा गया, दोनों घुटने, रीढ़ की हड्डियाँ, सब कुछ ही क्षतिग्रस्त होने लगते हैं, पैर बिल्कुल टेढ़े हो जाते हैं। बहुत बार ऐसा भी हमारे समाज में होता है कितने टेढ़े हो गए हैं कि हम सहारा लेके चलते चलते गिर जाते हैं, कुल्हा टूट जाता है। तो हमें उन सब चीज़ों से बचना चाहिए।
डॉक्टर साहब, वक्त हो रहा है कार्यक्रम को समाप्त करने का। तो हमारे सभी श्रोताओं के लिए, वो चाहे किसी भी उम्र के हों, उनके लिए क्या सुझाव, क्या सलाह, क्या संदेश होगा आपका कि अपनी जीवन शैली में किस तरह के बदलाव आवश्यक हैं ताकि इस तरह की जो समस्याएँ हैं जो उम्र के साथ साथ हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करती हैं, वो ना हो और हम ऐसी बीमारियों से बचे रहें।
तो मेरी सबसे पहली सलाह है कि सब लोग दूध पिएं, छोटे बच्चे से लेके बूढ़े आदमी तक। सब लोग अपने वजन को कंट्रोल में रखें, वजन नहीं बढ़ना चाहिए। और तीसरी मेरी सलाह है कि सबको एक्सरसाइज, किसी प्रकार का खेल कूद, जो जिसको मन चाहता हो या जिसका जैसी अनुमति हो, ये तीन चीज करने से हमें लगता है कि हमारा शरीर काफी सुखी रहेगा तन मन से, और हमारा काफी धन भी बचेगा।
डॉक्टर स्वरूप पटेल जी, आपने समय निकाल करके हमारे स्टूडियो में आए, हमारे श्रोताओं को आपने घुटना प्रत्यारोपण और अस्थियों की बहुत सारी बीमारियों से अवेयर किया, उनको जागरूक किया। इतनी बेहतरीन जानकारी हमसे साझा करने के लिए और समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you Ashok ji, thank you.